Hello friends, study with Krishna channel में एक बार आपका फिर स्वागत है। हम पढ़ रहे थे मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार और हमने देखा कि इस सुधार के द्वारा किस प्रकार से भारत के केंद्र और प्रांत दोनों जगह पर जो है बहुत सारे परिवर्तन किए गए। हमने देखा कि गृह सचिव यानी कि जो भारत सचिव होता था उसके अधिकारों में भी कटौती की गई और उसकी सहायता के लिए एक हाई कमीशन की नियुक्ति की गई। उसके बाद हमने केंद्रीय जो कार्यकारिणी परिषद थी उसमें भी देखा कि उसमें तीन भारतीय सदस्यों को मिलाया गया और उनको कुछ विभाग दिए गए। उसके बाद हमने देखा कि केंद्र की जो विधायिका है उसमें दो भाग कर दिए गए, उच्च सदन और निम्न सदन। उच्च सदन यानी राज्य परिषद कहा गया और निम्न सदन को जो है केंद्रीय विधानसभा कहा गया। तो उसमें कौन कौन सी सीटें कितनी रखी गई थी उनका बंटवारा हमने समझ लिया था। तो देखते हैं कि वहां पर जो मताधिकार था वो किस प्रकार से था। अगर आपने पहला भाग नहीं देखा है तो पहले आप उस चैप्टर को देख लीजिए, तभी आप इसको समझ सकेंगे। तो यहाँ पर हम आज जो डिस्कस करने वाले हैं वो हमने देखा था कि केंद्र में जो आपका केंद्रीय सिस्टम है तो वहां पे दो सदन बनाए गए थे। दो सदन, ये केंद्र की बात हो रही है, अभी हम प्रांत पे नहीं बात कर रहे हैं, केंद्र की बात कर रहे हैं। तो दो सदन में आपने देखा कि एक उच्च सदन था और एक निम्न सदन रखा गया। इसमें सीटों का बंटवारा हमने समझ लिया था। जो उच्च सदन था उसको जो है राज्य परिषद कहा गया और जो निम्न सदन था उसे कहा गया केंद्रीय विधानसभा। ये दो बना दिए गए, इनमें सीटों का बंटवारा भी कर दिया गया, किस प्रकार से कितने कितने मनोनीत और कितने निर्वाचित सदस्य रखे गए थे इसको हमने समझ लिया था। और हमने ये देखा था कि किस प्रकार से निर्वाचित सदस्यों की संख्या यहाँ पर बढ़ाई गई थी। तो यहाँ पर जो मताधिकार है वो किस प्रकार से है उसके लिए देखें अलग अलग है। आप यहाँ बात करेंगे योग्यताएं। राज्य परिषद के लिए क्या शर्तें थी, कुछ शर्तें रखी गई कि यहाँ पर कौन लोग निर्वाचित होंगे और कौन लोग जो है मत देंगे। और केंद्रीय विधानसभा के लिए भी रखी गई शर्तें। केंद्रीय विधानसभा के लिए शर्तें। दोनों ही जगह पे कुछ शर्तें रखी गई थी, उनसे क्वेश्चन बनते हैं, आपसे पूछा जाता है। और एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि पहली बार महिलाओं को वोट डालने का अधिकार किस अधिनियम के तहत दिया गया? तो महिलाओं को जो है वो भारत शासन अधिनियम 1919 में प्रथम बार जो है वो मतदाता बनने का अधिकार दिया गया था। लेकिन 1919 में हर एक व्यक्ति को मतदाता नहीं बनाया गया था। इसमें कुछ शर्तें लगाई गई थी जो धन और संपत्ति से संबंधित थी, यानी गरीब आदमी इसमें वोटिंग नहीं कर सकता था, केवल वही आदमी कर सकते थे जिनके पास संपत्ति अधिक हो, कर देते हो, लगान चुकाते हो। तो वो कौन-कौन सी शर्तें थी उनसे क्वेश्चन बनते हैं और रिटर्न में आपको लिखना पड़ता है। तो ये चीजें आप सबसे पहले राज्य परिषद में देख लें। राज्य परिषद में महिलाओं को अनुमति नहीं थी। यहां पर क्या है, यहां पर महिलाओं को अनुमति नहीं है, महिलाओं को अनुमति यहां पर नहीं दी गई है। यहां पर जो है महिलाओं को मताधिकार दिया गया, महिलाओं को मताधिकार, और यहां पर लिख लें प्रथम बार। आपने पिछले वाले जो अधिनियम पढ़ा था मार्ले मिंटो सुधार, उसमें देखा था कि उसमें कहीं भी महिलाओं को जो है वो मताधिकार नहीं दिया गया था। यहां पर जो है केंद्रीय विधानसभा के लिए महिलाएं योग्य मानी गई। मताधिकार सीमित था, जो मत डालने का अधिकार था वो सीमित था, इधर भी और उधर भी। मताधिकार सीमित है, हर एक व्यक्ति वोट नहीं डाल सकता है। तो कौन से व्यक्ति वोट डालेंगे ले उसके लिए कुछ शर्तें रखी गई। तो कौन से व्यक्ति वोट डालेंगे यानी मत का प्रयोग करेंगे, वोटर बनेंगे, उसके लिए कुछ शर्तें रखी गई। यदि कोई व्यक्ति दस हजार रुपये या उससे अधिक का आय प्राप्त करता है वार्षिक, या फिर सात सौ पचास रुपये से अधिक वार्षिक भूमि कर देता है, वही व्यक्ति जो है वो मताधिकारी होगा। तो मताधिकार सीमित किया गया किसके लिए? दो है इसमें शर्तें रखी गई। दस हजार रुपये वार्षिक आय हो, यानी गरीब आदमी वोट नहीं कर सकता है जो दस हजार रुपये से कम आय करता है। दूसरी चीज कहा गया कि यदि वो किसान है तो सात सौ पचास रुपये वार्षिक या अधिक भूमि कर देता हो।
ये लोग केवल वोट दे सकेंगे और महिलाओं को अनुमति नहीं है। उस समय 1920 में जो है भारत की जनसंख्या लगभग 24 करोड़ थी और 24 करोड़ में से सिर्फ 17 लाख दो सौ तिरसठ व्यक्तियों को ही जो है मताधिकार प्राप्त हो पाया था। 1920 जनसंख्या 24 करोड़, लगभग 24 करोड़ जनसंख्या थी और इसमें से सत्रह दो सौ तिरसठ लोग मताधिकार के योग्य, मताधिकार यानी मत देने का अधिकार पा सके। वर्तमान की तरह नहीं है कि शिक्षित, अशिक्षित, गरीब, अमीर सभी लोगों को, महिला पुरुष सभी लोगों को जो है, जो उम्र सीमा निर्धारित की गई है वो सब लोग मत दे सकते हैं, वोट दे सकते हैं, ऐसा नहीं था। यहाँ पर जो राज्य परिषद के लिए शर्तें रखी गई उनमें दस हजार रुपये वार्षिक आय वाले व्यक्ति हों या सात सौ पचास रुपये वार्षिक भूमि कर देने वाले व्यक्ति, तो उस समय 24 करोड़ में से लगभग सत्रह लाख दो सौ तिरसठ लोग जो है वो मताधिकार प्राप्त कर सके थे। और यहाँ प्रत्याशियों के लिए भी शर्तें थीं कि प्रत्याशी को विधानमंडल का अनुभव होना चाहिए या फिर वो विश्वविद्यालय की सीनेट का जो है सदस्य रहा हो, वो अनुभव होना चाहिए उसे। तो प्रत्याशी जो है वो अनुभव वाला होना चाहिए। प्रत्याशी को विधानमंडल का, यानी पहले वो कहीं सदस्य रहा हो, प्रत्याशी को विधानमंडल का अनुभव हो या विश्वविद्यालय, विश्वविद्यालय का वो सीनेट रहा हो, वही व्यक्ति प्रत्याशी हो सकता है। और यहाँ पर जो सदस्य होते थे उनको माननीय कहा जाता था और इनका जो अध्यक्ष होता था यानी राज्य परिषद का जो प्रमुख है, प्रधान है, उसकी नियुक्ति जो है वो गवर्नर जनरल के द्वारा की जाती थी, यानी कि वायसराय के द्वारा। तो यहाँ पर राज्य परिषद, राज्य परिषद के प्रमुख या प्रधान की नियुक्ति कौन करता था? गवर्नर जनरल, आप जी जी लिख ले, या वायसराय। वायसराय ही पद उस समय है, वही गवर्नर जनरल है और वही वायसराय है। तो राज्य परिषद के प्रधान की नियुक्ति गवर्नर जनरल कह जो है उसके द्वारा मनोनीत किया जाता था और ये जो सदस्य होते थे पार्षद, उनको जो है माननीय की उपाधि दी जाती थी। यहाँ पर क्या शर्तें हैं विधानसभा के लिए? यहाँ पर महिलाओं को मताधिकार का पहली बार जो है अधिकार दिया गया और मताधिकार यहाँ भी सीमित है, इधर भी मताधिकार सीमित है।
मताधिकार सीमित। यहाँ किसको किसको वोट देने का अधिकार दिया गया? यहाँ पर थोड़ा सा ढिलाई दी गई, हालाँकि इधर तो बहुत सख्ती थी, दस हजार रुपए, यहाँ पर थोड़ा सा बढ़ाया गया दायरा। यहाँ पर कहा गया कि पंद्रह रुपए मासिक किराया जो देते हैं, मासिक किराया देने वाले लोग, या या फिर वो पंद्रह रुपए वार्षिक नगर पालिका का कर देते हों, नगर पालिका कर, यानी कि या तो वो पंद्रह रुपए मासिक किराया अदा करते हैं किसी चीज का तो वो योग्य हैं, या फिर वो नगर पालिका में पंद्रह रुपए वार्षिक कर देते हैं वो योग्य हैं। और यदि वो भूमि का लगान या कर देते हैं भूमि कर, तो पचास रुपए वार्षिक अगर वो भूमि कर देते हैं, पचास रुपए वार्षिक भूमि कर। या फिर एक और चीज यहाँ पर रखी गई कि यदि वो दो हजार रुपए पर कर दे रहे हैं, यानी कि दो हजार की आय पर वो कर दे रहे हैं, वो व्यक्ति भी जो है वोट डालने के अधिकारी होंगे। तो इधर दायरा थोड़ा शर्तें इधर की अपेक्षा सरल की गई, इसीलिए इधर जो वोटर हैं उनकी संख्या लगभग 19 लाख के आसपास, वो भी कोई बहुत ज़्यादा नहीं है, 24 करोड़ की जनसंख्या थी। तो यहाँ पर जो है दो हज़ार, उन्नीस सौ बीस में 19 लाख लोग, 19 लाख लोग मताधिकार प्राप्त कर सके, प्राप्त कर सके। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि अभी भी सभी लोगों को मत देने का अधिकार नहीं दिया गया है, स्त्रियों को भी पूर्ण अधिकार नहीं है, क्योंकि इधर वोट दे सकते हैं, इधर वोट नहीं दे सकते हैं। और स्त्री और पुरुष दोनों के लिए जो है आय, संपत्ति और उस चीज का जो एक प्राविधान साथ में लगा दिया, इसकी वजह से एक बहुत भारी जनसंख्या जो है वो मत देने से वंचित हो गई। सिर्फ इधर 19 लाख और इधर लगभग सत्रह हजार ही लोग वोट देने के अधिकारी हो पाए। तो ये तो जो है केंद्रीय विधानमंडल जो बनाया गया, वहाँ पर दो सदन बना दिए गए, इनके जो है शर्तें रखी गई। अब इनको शक्तियाँ क्या-क्या मिली, यानी जो केंद्रीय विधानमंडल बन गया उसमें जो सदस्य आएँगे उनको कौन-कौन सी शक्तियाँ दी गई, इन पे हम बात करेंगे। तो देखिए, कुछ शक्तियाँ तो मार्ले मिंटो सुधार में भी जो है सदस्यों को प्रदान की गई थी, जैसे कि प्रश्न पूछने का, पूरक प्रश्न पूछने का, ये सब आपने पढ़ा था। यहाँ पर कुछ इजाफा किया गया है, जैसे अभी तक बजट पे मतदान नहीं होता था, तो यहाँ पर बजट के कुछ हिस्से पर भी जो है मतदान देना शुरू किया गया है। सदस्यों के अधिकार, ये केंद्रीय विधानमंडल के हैं। केंद्रीय विधान मंडल के सदस्यों के अधिकार, सदस्यों की शक्तियाँ। क्या क्या ये कर सकते थे सदस्य, उस पे बात करेंगे। पहली चीज, पूरे भारत के लिए ये कानून बना सकते थे। केंद्रीय विधानमंडल है तो पूरे भारत के लिए ये कानून बना सकते थे। तो पहला पॉइंट यही है, पूरे भारत के लिए विधि निर्माण। हालाँकि केंद्र और प्रांत की सूचियाँ बांट दी गई हैं, तो जो केंद्र सूची में या विशिष्ट विषय में जो हैं वो जो है यहाँ से जो विषय है उन्हीं पे कानून बनाएँगे। पूरे भारत के लिए विधि निर्माण कर सकते हैं और विधि में परिवर्तन यानी संशोधन कर सकते हैं, विधि को रद्द कर सकते हैं। तो कानून में संशोधन की शक्ति है, कानून में संशोधन या रद्द करना, ये काम कर सकते हैं। किसी भी विधेयक को पारित करने के लिए दोनों सदनों का बहुमत होना आवश्यक था। तो यहाँ पर विधेयक को पारित करने के लिए, विधेयक को पारित करने के लिए, जैसे आज लोकसभा और राज्यसभा दोनों जगह से पारित होता है, उसके बाद विधेयक राष्ट्रपति के पास जाता है, तो उसी प्रकार तब भी सिस्टम रखा गया था, वहीं से चीजें सुधार करके आगे आएँगी। तो विधेयक को पारित करने के लिए दोनों सदनों का बहुमत चाहिए था, बहुमत। और इसके बाद जो है उसको अप्रूवल के लिए जो है वायसराय यानी गवर्नर जनरल के पास ले जाया जाता था। तो इसके बाद, इसके बाद गवर्नर जनरल की सहमति आवश्यक थी। यानी सिर्फ पारित हो जाना कानून बन जाना नहीं है। वर्तमान में भी यही सिस्टम है। लोकसभा, राज्यसभा जब दोनों जगह से कोई विधेयक पारित हो जाता है तो वह अधिनियम नहीं बन जाता है। वो विधेयक पर जब राष्ट्रपति अपना हस्ताक्षर कर देते हैं तभी वो अधिनियम बनता है। और राष्ट्रपति के पास वर्तमान में भी वीटो पावर है, यानी कि वो विधेयक को इनकार कर सकते हैं। वैसे ही जो है उस समय भी गवर्नर जनरल के पास वीटो पावर थी। इसके बाद गवर्नर जनरल की सहमति आवश्यक थी और गवर्नर जनरल के पास वीटो पावर थी, वीटो पावर थी, यानी कि वो चाहते तो किसी भी विधेयक को अस्वीकृत कर सकते थे। तो ये किए प्रश्न पूछने के लिए, पूरक प्रश्न पूछने के लिए, बजट पे मत देने के लिए, हालाँकि पूरे बजट पे नहीं, बजट के 20% हिस्से पर ही मतदान होता था, लेकिन फिर भी जो है पहली बार बजट पे मत देने का प्राविधान यहाँ पर लाया गया। इसके पहले जो है बजट पे प्रश्न बहस तो होती थी, लेकिन मत देने का अधिकार जो है वो सदस्यों के पास नहीं था। तो यहाँ पर कई चीजें हो गई हैं। एक तो प्रश्न पूछ सकते हैं, प्रश्न, पूरक प्रश्न, हमने आपको बताया था पूरक प्रश्न क्या है, प्रश्न, पूरक प्रश्न, स्थगन प्रस्ताव भी ला सकते हैं, स्थगन प्रस्ताव, सरकार के विरोध में प्रस्ताव एवं बजट के 20% भाग पर मत देने का अधिकार, ये जो है शक्तियों में इजाफा किया गया। कुछ बाउंडेशन भी थे। अगर कोई कानून ब्रिटेन की संसद से पास होकर के आया है तो उसको ये ना तो निरस्त कर सकते थे, ना संशोधित कर सकते थे, और ना ही उसके ऐसा कोई कानून बना सकते थे जो उसके विपक्ष में जाए, यानी उसके अधिकारों को सीमित करे। तो यह भी था, ये पॉइंट भी आप नोट करेंगे। ब्रिटेन की संसद, ब्रिटेन की संसद से पारित कानून को ये संशोधित नहीं कर सकते थे, ये संशोधित, स्थगित यानी बंद भी नहीं कर सकते थे या रद्द नहीं कर सकते थे। कुछ समय के लिए रोक भी नहीं सकते थे, खत्म भी नहीं कर सकते थे। और कोई ऐसा कानून भी नहीं बना सकते थे जो उसके विरोध में हो, और उसके विरोध में कानून भी नहीं बना सकते थे, उसके विरोध में कानून नहीं बना सकते थे। ये बाउंडेशन है। कुछ प्रस्ताव जैसे आज भी होता है, कुछ प्रस्ताव केवल गवर्नर जनरल की पूर्व अनुमति से ही रखे जा सकते थे।
जब आप वर्तमान में भारत की संसद की क्रिया प्रणाली पढ़ेंगे पॉलिटी में तो आप देखेंगे कुछ सिस्टम जो विकसित होकर के आया है वो ब्रिटेन से ही इंस्पायर है, यानी कि ये सब कुछ जो धीरे धीरे भारत के लोग सीखते जा रहे थे, इसी को आगे डेवलप करके उसमें बहुत सारे संशोधन वगैरह करके बनाया गया। तो यहाँ पर भी आप देखिए, आज भी वर्तमान में कुछ जो ऐसे विधेयक होते हैं, कुछ ऐसे प्रस्ताव होते हैं जो राष्ट्रपति की अनुमति से ही, पूर्व अनुमति से ही रखे जाते हैं, और वैसे तब भी था गवर्नर जनरल या वायसराय की अनुमति से ही वो प्रस्ताव रखे जाते थे। और जैसा कि आज हम देखते हैं कि राष्ट्रपति जो है वो अध्यादेश जारी कर सकता है, तो उस समय भी जो है वायसराय के पास ये शक्ति थी कि वो छः माह के लिए अध्यादेश जारी कर सकता था। गवर्नर जनरल छः माह के लिए अध्यादेश जारी कर सकता था। तो ये कुछ शक्तियाँ हैं जो आपको राइट डाउन करनी होंगी और यहाँ से कुछ प्रश्न पूछे जा सकते हैं। कौन कौन से, यहाँ तक हमने केंद्र के विधानमंडल को डिस्कस कर लिया, अब हम प्रांत पे बात करेंगे। लेकिन केंद्र से कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके बन रहे हैं वो कुछ हम आपको डिस्कस कर दें। 1919 का जो ये प्रावधान है, यानी भारत शासन अधिनियम है 1919 का, इसमें से कुछ चीजें हैं जो पहली बार हुई हैं। तो केंद्रीय विधानमंडल में स्त्रियों को वोट डालने का अधिकार जो है वो पहली बार किया गया। केंद्रीय विधान जो मंडल है वो दो भागों में, यानी उच्च सदन, निम्न सदन, राज्य परिषद या केंद्रीय विधान सभा, दो भाग जो बनाए गए वो पहली बार किया गया। यहाँ पर पहली बार जो है बजट पर मत देने का अधिकार दिया गया, हालाँकि वो 20 परसेंट पर ही था, लेकिन बजट पर भी जो है मत वोट डालने का अधिकार जो है सदस्यों को दिया गया है। तो इस प्रकार से कुछ चीजें इसमें अच्छी आई थी और कुछ चीजें जो है नकारात्मक भी हैं, जैसे इसमें आप देख रहे हैं कितना सीमित थे ये अधिकार। अब हम बात करेंगे प्रांतों पर। तो प्रांतों में क्या किया गया, ये यहाँ तक आपने जो पूरा समझा वो केंद्र में था। प्रांतों में पहली बार द्वैध शासन स्थापित किया गया है। देखिए बंगाल में एक द्वैध शासन लगाया गया था जब लॉर्ड क्लाइव के द्वारा। तो हेडिंग रहेगी प्रांतों में परिवर्तन। प्रांतों में परिवर्तन यानी केंद्र सरकार के बाद जो है ये समझ लीजिए स्टेट की गवर्नमेंट है।
प्रांत में। यहाँ पर कौन सा उच्च पद होता था? गवर्नर। सेंटर में वायसराय होता था। और आपने वहाँ पर देख लिया वायसराय और दो सदन हो गए, राज्य परिषद और केंद्रीय विधानसभा। जैसे कि वर्तमान में आप देखते हो राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा, यानी सेंट्रल आप देखते हो पूरा केंद्र सरकार का। यहाँ पर आप देखेंगे प्रांत का, तो प्रांत में जो है गवर्नर होता था। तो यहाँ पर द्वैध शासन स्थापित किया गया। द्वैध शासन आपने देखा था बक्सर के युद्ध के बाद में बंगाल क्षेत्र में लॉर्ड क्लाइव ने भी जो है द्वैध शासन लगाया था, यानी डायरकी। तो डायरकी का जो सिद्धांत है वो यहाँ पर भी लागू किया गया, यानी यहाँ पर भी दो जो है विभाजित की गई ब्रांचें और एक को उत्तरदायी बनाया गया। जैसे कि बंगाल में आपने देखा था कि अंग्रेजों ने अपने पास ऐसे मामले रखे थे जिससे वित्तीय मामले जो थे उनके पास, और जिम्मेदारी यानी उत्तरदायित्व जो है वो नवाब के ऊपर डाल दिया था। द्वैध शासन वाले चैप्टर में आपने इसको पढ़ा था। कुछ वैसा ही सिस्टम जो है यहाँ पर प्रांतों में डेवलप किया गया है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है प्रांतों में द्वैध शासन की स्थापना कब की गई थी? तो 1919 में की गई थी और यह 1935 तक चलती रही थी। 1935 में जो है सेंटर में जो है द्वैध शासन स्थापित किया गया, तो वो आगे हम 1935 में पढ़ेंगे। तो प्रांतों में क्या किया गया? द्वैध शासन स्थापित किया गया। पहला पॉइंट तो आप यही लिख लें, द्वैध शासन स्थापित। यहां पर क्या किया गया? यहां पर जो परिषद है उसके दो भाग किए गए। एक तरफ था गवर्नर, दो, जब द्वैध शासन है तो इसका मतलब है दो टुकड़ों में सरकार बांटी गई। एक टुकड़े में गवर्नर था और उसके साथ जो है मनोनीत परिषद थी। मनोनीत परिषद यानी गवर्नर और गवर्नर के द्वारा ही चुने गए कुछ सदस्य थे जिनको मनोनीत कहा जाता था, तो वो थे गवर्नर प्लस गवर्नर के मनोनीत परिषद सदस्य। इनके माध्यम से सरकार चलाता था। और दूसरा जो भाग रखा गया वो था गवर्नर प्लस चुने हुए चुने हुए सदस्य मंत्री, यानी चुने हुए सदस्यों में से गवर्नर जो मंत्री नियुक्त करता था वो थे चुने हुए सदस्य मंत्री, और ये भारतीय मंत्री होते थे, इनको भारतीय मंत्री कहा जाता था। तो ये एक सेक्शन ये कहा गया और एक सेक्शन ये बनाया गया। अब यहाँ पर जो कानून बनाने के विषय थे, जैसे कि आपने देखा था कि सेंटर में दो सूचियाँ बना दी गई थी, केंद्र सूची, राज्य सूची।
केंद्र सूची पे तो केंद्र वाले कानून बनाएँगे, यानी जो हम पढ़ चुके पीछे, और जो राज्य सूची थी वो इनके पास आ गई, यानी राज्य सूची यानी प्रांत सूची। अब उसमें भी इन्होंने दो भाग कर दिए, जो प्रांत के पास अधिकार आए उसमें दो भाग किए और दो बनाए इन्होंने विषय। विषय पर भी दो टुकड़े किए, एक को कहा गया आरक्षित विषय, आरक्षित विषय यानी कि कुछ रिजर्व रखे गए, और कुछ टॉपिक को कहा गया हस्तांतरित, यानी ये हस्तांतरित किए गए हैं विषय, यानी दूसरे को सौंपे गए हैं। आरक्षित विषय में अच्छी अच्छी चीजें यानी जो वित्त से संबंधित थी वो रखी गई, जैसे राजस्व, न्याय, पुलिस आदि, ये आरक्षित विषय होते थे। हस्तांतरित में स्थानीय प्रशासन, शिक्षा, स्वास्थ्य आदि, ये दो टुकड़े बनाए गए। अब आप यहां पर जरा गौर करिए, राजस्व है, न्याय है, पुलिस है, ये प्रभावशाली सेक्शन है। स्थानीय प्रशासन, शिक्षा, स्वास्थ्य, ये जिम्मेदारी के काम है, यानी कि पुलिस का उपयोग हम कंट्रोल करने के लिए करेंगे, यानी पावर इस तरफ है। राजस्व का उपयोग यानी बिना पैसे के तो कुछ काम हो ही नहीं सकता है, तो इनकम इधर है। न्याय, न्याय भी नियंत्रित करने के लिए है, इसीलिए वो आरक्षित विषय में है। यहाँ पर जिम्मेदारी के काम है, शिक्षा है, स्वास्थ्य है, प्रशासन है, यानी कि जिम्मेदारी, और ये सारे काम किस चीज पे डिपेंड है? राजस्व पे डिपेंड है। प्रशासन किस पे डिपेंड है? पुलिस और न्याय पे डिपेंड है। तो यानी कि इधर के जितने भी काम हैं वो इन विषयों पर डिपेंडेड हैं, और उन पे जो है आरक्षित विषयों पर अधिकार गवर्नर और उसके मनोनीत परिषद का रखा गया, यानी इनके पास रखा गया आरक्षित विषय। आरक्षित विषयों का जो कानून बनाने का या कंट्रोल है वो गवर्नर और उसके द्वारा मनोनीत सदस्यों के पास था। और गवर्नर और चुने हुए सदस्यों में से जो मंत्री बनते थे, जो भारतीय होते थे, वो उनको दिया गया हस्तांतरित विषय। हस्तांतरित विषय। अब यहीं पर सारी कहानी आपको समझ में आ गई कि स्वशासन दे रहे हैं, यानी आपको हम कुछ विषय स्थानांतरित कर रहे हैं, हस्तांतरित यानी आपके हाथों में सौंप रहे हैं, वो ये विषय हैं प्रशासन, शिक्षा, स्वास्थ्य इत्यादि, इस जैसे अनेक विषय जिन जो उपरोक्त विषयों पर डिपेंड हैं। राजस्व, न्याय, पुलिस आदि पे ही तो डिपेंड हैं। अगर आपको अच्छी शिक्षा देनी है तो वित्त चाहिए, वित्त यहाँ राजस्व इनके पास है, इनसे परमिशन लो। अच्छा स्वास्थ्य यानी आपको अस्पताल बनाना है, डॉक्टर रखने हैं, उसके लिए पैसा चाहिए, कहाँ पैसा है? पैसा इनके पास है, राजस्व यहाँ है ना। आपको बढ़िया प्रशासन करना है यानी न्याय व्यवस्था, पुलिस व्यवस्था, अनुशासन, पुलिस कहाँ है? यहाँ है। यानी कि इनके पास विषय तो हैं लेकिन ये डिपेंडेड विषय हैं, दूसरे चीज़ों पर डिपेंड है और जिन पे नियंत्रण सीधे गवर्नर और उसके परिषद के मनोनीत सदस्यों पर था। और जो मनोनीत सदस्य होते हैं वो गवर्नर के ही अनुसार काम करेंगे, क्योंकि उसके द्वारा ही वो चुने गए हैं, वो जनता के द्वारा चुन करके नहीं आए हैं। और यहाँ पर जो है हस्तांतरित विषय रखे गए, तो इसको कहा गया द्वैध शासन, यानी कि उत्तरदायी, ये लोग उत्तरदायी नहीं हैं। यहाँ पर क्या है? उत्तरदायी नहीं, ये जो है व्यवस्थापिका के प्रति उत्तरदायी नहीं है, और ये जो लोग हैं ये उत्तरदायी हैं, इसीलिए इसको द्वैध शासन कहा गया है। यानी कि एक व्यक्ति उत्तरदायी है और दूसरा व्यक्ति सिर्फ प्रशासन कर रहा है, दो दो लोगों का जो है शासन यहाँ पर चल रहा था, इनका भी और इनका भी। तो ये जो है दो ग्रुप बन गए, इसीलिए इसे द्वैध शासन कहा गया। और द्वैध शासन 1919 में जो है आया और इसको 1935 तक राज्यों में, प्रांतों में कंटिन्यू रखा गया। 1935 के भारत शासन अधिनियम के द्वारा जो है सेंटर में द्वैध शासन की स्थापना की जाएगी। द्वैध शासन का जो विचार है वो एक विचारक हैं, लेखक हैं लायोनेल कार्टिस, इनकी एक पुस्तक थी डायरकी, डायरकी। उस पुस्तक में जो है ये द्वैध शासन का विचार विचार वहीं से आया था। तो लायोनल कार्टिस के द्वारा पुस्तक डायरकी की रचना की गई और यहीं से द्वैध शासन का विचार जो है वो लिया गया है। तो इस प्रकार से ये प्रांतों में परिवर्तन है। दो चीजें और इस अधिनियम में हुई थी, वो भी महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से। ये तो केंद्र और प्रांत को पूरा आपने समझ लिया, और जो है इसमें क्या-क्या किया गया था इस अधिनियम में, दो चीजें और हैं। एक चीज है यहां पर जो है सांप्रदायिक, सांप्रदायिक निर्वाचक, निर्वाचन को बढ़ावा दिया गया।
मार्ले मिंटो सुधार में आपने देखा था, पहली बार सांप्रदायिक निर्वाचक मंडल मुस्लिमों के लिए लाया गया था, यानी वहाँ से स्टार्टिंग हुई और उसके बाद 1919 में उसको समाप्त नहीं किया गया, बल्कि और एक्सपेंड किया गया है और बढ़ाया गया है, यानी सांप्रदायिक निर्वाचन को बढ़ावा दिया गया। किस प्रकार से भारत में सांप्रदायिकता के बीजों को और ज़्यादा सींचा जा रहा है। यहाँ पर क्या किया गया कि सिखों को, आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि प्रथम बार सिखों को पृथक निर्वाचक मंडल दिया गया था किस अधिनियम के तहत, तो वो जो है 1919 के तहत। और अगर मुस्लिमों के लिए पूछा जाएगा तो मार्ले मिंटो सुधार 1909 के तहत। तो सिखों को, यूरोपियन को, यहाँ पे यूरोपियन भी लिए गए, ईसाई, एंग्लो इंडियन, इनको भी जो है प्रदान किया गया था, इनको भी पृथक पृथक जो है सीटें अलॉट की गई। तो एक ये चीज, दूसरी चीज है यहाँ पर केंद्रीय लोक सेवा आयोग का गठन किया गया। लोक सेवा आयोग, केंद्रीय लोक सेवा आयोग जो 1926 में स्थापित हुआ, वो इसी अधिनियम के तहत प्रावधान किया गया था, आगे इसको स्थापित किया गया 1926। और एक चीज कर गई थी, की गई थी इसमें, वो भी आपसे प्रश्न पूछा जाता है। इसी अधिनियम में ही प्राविधान कर दिया गया था कि 10 साल बाद इस अधिनियम की समीक्षा की जाएगी, एक आयोग का गठन किया जाएगा। यानी 1919 में ही इसी अधिनियम में ही यह प्राविधान जोड़ दिया गया था। कहा गया था कि 10 वर्ष बाद, 10 वर्ष बाद उन्नीस में एक जांच आयोग गठित किया जाएगा। जो इस अधिनियम के प्रभावों की जांच करेगा। 1919 के अधिनियम में ही आपसे प्रश्न इस प्रकार से पूछा जाएगा। 1927 में आप पढ़ेंगे साइमन कमीशन, यानी साइमन आयोग का अधिनियम, साइमन आयोग का गठन किया गया था और साइमन आयोग जो है वो भारत आए और उनका बहुत विरोध किया गया।
साइमन गो बैक के नारे लगाए गए। साइमन आयोग का विरोध इसलिए किया गया था क्योंकि वो भारत के इस अधिनियम के प्रभावों की जांच करने के लिए आए थे, यानी भारत में कैसी व्यवस्थाएं चल रही हैं, और उनकी टीम में कोई भी भारतीय सदस्य नहीं था। उसको हम अलग से चैप्टर में डिस्कस करेंगे। और भारतीय सदस्य न होने की वजह से ही उस साइमन आयोग का बहुत भारी विरोध हुआ था। वो 1927 में ही आ गया था, तो 10 साल बाद के लिए प्राविधान किया गया था, लेकिन दो वर्ष पूर्व ही, लेकिन दो वर्ष पूर्व ही 1927 में 1927 में साइमन आयोग, साइमन कमीशन गठित किया गया, क्योंकि ऐसी कुछ परिस्थितियां बन गई थी, उनको भी हम डिस्कस करेंगे उसी चैप्टर में कि दो साल पहले ही जो है वो साइमन आयोग लाया गया और कोई भी सदस्य भारतीय न होने की वजह से उसका विरोध हुआ, जिसमें कोई भी भारतीय सदस्य न होने की वजह से, न होने के कारण भारी विरोध। इसी विरोध प्रदर्शन वगैरह में लाला लाजपत राय को लाठी लगने से उनकी मृत्यु हो गई थी, फिर आगे उनका बदला लिया गया, बहुत कुछ आप पढ़ेंगे। तो आपसे क्वेश्चन ये बनता है कि साइमन आयोग की गठन, यानी जो साइमन कमीशन आया था उसके गठन का प्राविधान किस अधिनियम में किया गया है। तो आपको वहां पर अगर आपने कायदे से नहीं पढ़ा है तो आप 1919 नहीं टिक करेंगे, क्योंकि आपने बहुत अच्छे से पढ़ रखा होगा साइमन कमीशन 1927, तो आप उसको 1927 टिक करेंगे, जबकि साइमन कमीशन जैसे किसी एक आयोग के गठन की बात 1919 में ही कह दी गई थी, उसी में प्रावधान कर दिया गया था। तो ये प्रश्न बनता है, साइमन आयोग के गठन का प्राविधान किस अधिनियम में किया गया था? तो भारत शासन अधिनियम 1919 आंसर आप करेंगे। तो ये जो है आपका बन जाता है पूरा भारत शासन अधिनियम 1919। अब इसके कुछ अच्छाइयां और कुछ बुराइयों पर हम बात करेंगे। अब इसको आप मौखिक रूप से मैं बताऊंगा, आप नोट कर लीजिएगा क्या क्या बुराइयां हैं, क्या क्या अच्छाइयां हैं। अभी तक आप पूरा समझ ही गए होंगे। तो अगर आपको लिखने को आए कि भारत शासन अधिनियम 1919 की आलोचनात्मक व्याख्या कीजिए, तो आलोचना की जब बात की जाती है तो वो क्रिटिसाइज करना होता है, तो आपको वहां पर अच्छाइयां और बुराइयां दोनों चीजें लानी होती हैं, तभी आप उसमें एक निष्कर्ष निकाल करके ला पाएंगे। तो अच्छाइयों पे बात करें कि क्या-क्या अच्छा चीजें हुई थी इसमें।
तो अगर अच्छी चीज़ों की बात करें तो एक उत्तरदायी सरकार स्थापित करने का प्रयास किया गया। पहली बार पहली बार, पहला पॉइंट आपका यही होगा कि इस अधिनियम के द्वारा पहली बार एक उत्तरदायी सरकार स्थापित करने के प्रति कदम बढ़ाया गया। हालाँकि वो बहुत बड़ा कदम नहीं था, लेकिन फिर भी एक कदम था जो पहली बार बढ़ाया गया उत्तरदायी सरकार स्थापित करने के लिए। पहली बार जो है केंद्र की जो व्यवस्थापिका थी उसमें दो सदन बनाए गए केंद्र विधानमंडल में, राज्य परिषद और केंद्रीय विधानसभा, उसको भी आपने पढ़ा। यहाँ पर जो है वो भारत सचिव के अधिकारों में कमी की गई, जो कांग्रेस की बहुत दिनों से एक मांग थी कि भारत सचिव का पद ही खत्म किया जाए, लेकिन पद तो नहीं, लेकिन उसके अधिकारों में कमी की गई। उसका वेतन भी जो है वो ब्रिटिश खजाने से देना प्रारंभ किया गया, ये भी एक अच्छी बात थी। यहाँ पर पहली बार भले ही बड़े रूप में नहीं, लेकिन महिलाओं को मताधिकार दिया गया, भले ही ज्यादा नहीं दिया गया, लेकिन शुरुआत की गई। यहाँ पर केंद्रीय लोक सेवा आयोग का गठन किया गया, ये भी एक बात है। तो इस प्रकार से कुछ सकारात्मक चीजें हैं। बजट पर वोट देने का अधिकार पहली बार दिया गया, हालाँकि वो 20 परसेंट पर ही दिया गया था। आगे क्रिटिसाइज भी आपको तो करना है कि कमियाँ क्या हैं, तो बजट पर वोट देने का अधिकार भी इसमें दिया गया था। प्रांतों में आपने देखा कि द्वैध शासन स्थापित किया गया। द्वैध शासन में जो सेकंड ग्रुप था हस्तांतरित वाला, उसमें भारतीय सदस्यों को मंत्री बनाया गया, उनको कुछ विषय दिए गए, भले ही वो विषय बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं थे, शिक्षा, कृषि, ये सब चीज़ें थी, स्वास्थ्य वगैरह, लेकिन फिर भी भारतीयों को, जो भारतीय लोग थे, उनको अपना राजनीतिक कौशल दिखाने का अवसर प्राप्त हुआ। जैसे कि आपको हमें सरकार में मंत्री बना दिया जाए, उदाहरण के लिए आपको हमको सरकार में मंत्री बना दिया जाए और भले ही हमको कोई छोटा से छोटा विभाग दे दिया जाए, लेकिन यदि मेरे अंदर कोई टैलेंट है और मैं योग्य हूँ तो मुझे अपने पूरी योग्यता दिखाने का एक प्लेटफार्म तो मिला, एक अवसर मिला कि अगर मेरे अंदर योग्यता है तो चलिए सिंचाई विभाग में ही, कृषि विभाग में ही करके दिखाते हैं। फिर आगे योग्यता जब हमारे लोग देखेंगे, जनता देखेगी, तो फिर आगे चांस बढ़ेंगे। तो भारतीयों को पहला मौका मिला कि आप जो है विधि बनाने में अपनी योग्यता दिखा सकें। और यहाँ पर एक चीज आती है कि निर्वाचित सदस्यों की संख्या, आप पिछली क्लास में अगर देखे होंगे तो आपने देखा था कि निर्वाचित सदस्यों की संख्या बहुमत में रखी गई है, यानी बढ़ाई गई है। मनोनीत वाले जो सदस्य हैं वो कम हैं, निर्वाचित वाले सदस्य ज्यादा हैं। पीछे आप पन्ने पलट के देखिएगा तो इससे भी जो है एक जनतांत्रिक व्यवस्था जो होती है कि जनता के द्वारा चुने गए जो सदस्य हैं वो पहुंचे।
विधायिका में। तो वो चीज़ भी यहाँ पर दिख, दिखती है, शुरुआत उसकी होती है। तो ये कुछ सकारात्मक चीज़ें हैं। अब इसमें कमियाँ क्या थीं? अब ये हर एक चीज़ को हम वहाँ पर काट देंगे कि जैसे कि बजट पे वोट की बात है, पहला यही काट देंगे कि बजट पर जो मत देने का अधिकार है वो बहुत सीमित है। बजट के केवल 20 प्रतिशत भाग पर ही जो है वो वोट देने का अधिकार दिया गया था। आप इन सभी बिंदुओं को सकारात्मक और नकारात्मक वाले नोट जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि ये लॉजिकल है और यही आपकी जो है विश्लेषणात्मक क्षमता को प्रदर्शित करेंगे आंसर राइटिंग में। मैं लिख इसलिए नहीं रहा हूँ क्योंकि लिखने में बहुत टाइम लगेगा। आप वीडियो को रोक करके, रिवाइंड करके, कैसे भी करके पॉइंट नोट कर लीजिएगा और भी अपना एफर्ट लगा के इसमें कमियाँ ढूंढिए, अच्छाइयाँ ढूंढिए। पूरा डिस्कस हमने आपके सामने कर दिया है। दूसरी चीज़, दूसरी कमी क्या थी? महिलाओं को मताधिकार दिया गया था, वो बहुत सीमित था, पूरे में नहीं दिया गया। और जो अन्य लोगों को भी मताधिकार दिया गया था उसमें भी संपत्ति का जो एक प्राविधान कर दिया गया था, उसकी वजह से बहुत से लोग जो है मत देने से वंचित रह गए थे, यानी मताधिकार अत्यधिक सीमित था। बजट वाली बात, मताधिकार वाली बात हो गई। अब अगली बात आपने देखा कि गवर्नर और वायसराय यानी गवर्नर जनरल के पास जो शक्तियां थी वो जस के तस पहले जैसी ही बनी थी। वीटो पावर अब भी उनके पास था, यानी अगर आपका कोई विधेयक पास होके आता है तो गवर्नर जनरल के पास में शक्ति थी वीटो पावर की, वो चाहे उसे निरस्त कर सकता था। तो गवर्नर जनरल की शक्तियों में कमी नहीं की गई, उसके पास अध्यादेश जारी करने की शक्ति थी, वीटो शक्ति थी और बहुत से सदस्यों को मनोनीत करने की भी शक्ति थी। इसलिए वो जो है विधि को प्रभावित कर रहा था, क्योंकि कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों से विधि या कानून प्रभावित होता है। विधि बनाने की शक्ति तो सदस्यों को दी गई पूरे भारत के लिए, लेकिन यदि ब्रिटेन की संसद से कोई कानून बन के आ जाता था तो वो ना तो उसे संशोधित कर सकते थे और ना ही उसे बदल सकते थे और ना उसे रद्द कर सकते थे। तो यह भी एक इस प्रावधान की कमी थी। कुल मिला के आप कह सकते हैं कि यह एक उत्तरदायी सरकार की स्थापना नहीं, बल्कि एक उत्तर देने वाले सरकार की स्थापना थी। उत्तरदायी और उत्तर देने वाली सरकार में अंतर होता है। उत्तरदायी यानी वो चीज़ों के लिए जिम्मेदारी अपने ऊपर ले, जिम्मेदार सरकार, और उत्तर देने वाली सरकार यानी कि आप पूछिए क्या हुआ तो आपको एक उत्तर दे दिया, बस जो हुआ उसका उत्तर दे दिया। तो एक उत्तरदायी नहीं बल्कि एक उत्तर देने वाली सरकार की स्थापना की गई। इसके बाद क्या हुआ आगे? ये प्राविधान जो था, ये जो अधिनियम था, ये सक्सेस हुआ कि नहीं हुआ? तो जैसे ही ये आया, इसी के पैरेलल में रॉलेट एक्ट आ गया। हम रॉलेट एक्ट पे बात करेंगे। रॉलेट एक्ट जो है वो क्रांतिकारी आंदोलनों को नियंत्रित करने के लिए लाया गया, जिसमें बिना अपील, बिना दलील, बिना वकील लोगों को जेल में डाल दिया जाता था।
शंका के आधार पे। तो उसका बहुत भारी विरोध हुआ भारत में। इसी समय ये भी चल रहा था, रॉलट एक्ट वाला एक्शन भी आ गया। रॉलट एक्ट के विरोध में आप देखेंगे जनसभा होती रही और उसमें एक जलियांवाला बाग में जनसभा हो रही थी, जहां पे गोलियां चलवा दी गई और जलियांवाला बाग कांड जो है वो संज्ञान में आया। जलियांवाला बाग हत्याकांड जो हुआ उसके विरोध में भारत में एक ऐसी लहर उठी जिसने इस अधिनियम को पूरी तरीके से धो डाला। यानी कि इस अधिनियम में क्या अच्छा है क्या बुरा है, इस तरफ किसी का ध्यान ही नहीं था। पूरा ध्यान जो है वो जलियांवाला बाग कांड पे आ गया और महात्मा गांधी के द्वारा असहयोग आंदोलन घोषित किया गया और उसी समय खिलाफत आंदोलन भी प्रारंभ हो गया 19 में ही, और 20 में जो है वो असहयोग आंदोलन। तो इन सब के इस आंदोलन के दौरान इस अधिनियम में जो प्रावधान किया गया था 1920 के इलेक्शन का कांग्रेस ने बहिष्कार किया। कांग्रेस ने जो है वो इलेक्शन में भाग नहीं लिया। तो इस प्रकार से आगे हम जब पढ़ेंगे तो इन सब चीज़ों को डिस्कस करेंगे। तो पूर्णतया रिजल्ट ये निकला कि यह एक विफल अधिनियम शामिल हुआ जो लोगों का ध्यान भी नहीं आकृष्ट कर पाया और भारत के लिए कोई और बेहतर जो है प्रशासनिक स्थितियां भी पैदा नहीं कर सका। हालांकि बहुत सी चीज़ों के लिए इसको याद किया जाता है जो प्रथम बार भारतीयों को प्राप्त हुई थी। तो मिलते हैं एक और बेहतर क्लास में, जब हम अब महात्मा गांधी के जीवन पर प्रकाश डालेंगे और शुरू करेंगे और यहाँ से जो है गांधीवादी युग का प्रारंभ होगा। महात्मा गांधी का जीवन हम पूरा पढ़ेंगे, जहाँ से बहुत से क्वेश्चन बनेंगे। उसके बाद उनके द्वारा संचालित किए जाने वाले आज़ादी तक जो चलने वाले सभी आंदोलन हैं उनको स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करते चलेंगे। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं एक और बेहतर क्लास में। बने रहें स्टडी विद कृष्णा चैनल पे। धन्यवाद।